हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study G S में। दोस्तों, हम लोग bihar daroga प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार तेईस का जो प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं उसमें आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर चार को करने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले हम लोग इसमें तीन प्रैक्टिस सेट समाप्त कर चुके हैं। अगर आपने उसे नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों, यह प्रैक्टिस सेट हम लोग KBC nano book से करने वाले हैं। दोस्तों, इसमें हम लोग सौ क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करेंगे। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। और दोस्तों, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन आज का हो जाएगा, दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आंवला। आंवला जो है वह विटामिन सी का स्रोत है और विटामिन सी जल में विलेय विटामिन है और इसका रासायनिक नाम जो है एस्कॉर्बिक एसिड है तथा इसका अंक सूत्र जो होता है सी सिक्स एच एट और ओ सिक्स होता है और इसकी कमी से स्कर्वी नामक रोग होते हैं और यह खट्टे रसदार फलों, नींबू, संतरा, आंवला तथा पत्तेदार सब्जियां एवं अंकुरित अनाज में पाई जाती है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो में आपको दे रहा है कि परिदर्शी यानी कि पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर काम करता है। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। परिदर्शी एक प्रकाशित यंत्र है जिसके द्वारा प्रेक्षक छिपा रहकर भी अपने चारों ओर के वातावरण को देख सकता है और इसका उपयोग पनडुब्बी युद्धपोत में छिपे सैनिकों द्वारा लक्ष्य को देखने और शत्रु को गतिविधियों का पता लगाने के लिए किया जाता है। परिदर्शी प्रकाश के परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित रोगों में कौन टाइगर मच्छरों के द्वारा संचारित नहीं होता है। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको जापानी एनसेफेलाइटिस हो जाएगा। Option number D right answer हो जाएगा। एडिज एल्बोपिक्टस, जिसे टाइगर मच्छर के नाम से भी जाना जाता है, यह आपको पीत ज्वर, डेंगू ज्वर, चिकनगुनिया तथा मेंटलुई एनसेफेलाइटिस जैसे रोगों के कारण विषाणु का वाहक होता है। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार में आपको दे रहा है कि एनोसीमिया कहते हैं।
चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि घ्राण संवेदना की कमी को। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपको दे रहा है कि जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है। पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुवांशिकता और विचरण का अध्ययन है। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः में आपको दे रहा है कि विद्युत धारा की अंतर्राष्ट्रीय एस आई इकाई क्या होती है। छः का राइट आंसर हो जाएगा option number D ampere. Ampere विद्युत धारा मापन की अंतर्राष्ट्रीय इकाई है और इसे ए चिन्ह के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है और एक एम्पीयर का मान जो है एक कूलम्ब धारा की प्रति सेकंड विस्थापन होता है, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात दे रहा है कि यदि हम किसी दिए गए बल के क्षेत्र को बढ़ाते हैं तो इससे दाब प्रति इकाई क्षेत्र डैश होता है। सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कम हो जाता है। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। आठ में आपको दे रहा है कि सूक्ष्मतम पदार्थ जिसे प्रकाशीय सूक्ष्मदर्शी की सहायता से स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है किस कोटि का होता है। आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको माइक्रोमीटर कोटि का होता है, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। सूक्ष्मतम पदार्थ जिसे प्रकाशीय सूक्ष्मदर्शी की सहायता से स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है वह माइक्रोमीटर कोटि का होता है। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको दे रहा है कि इनमें से कौन एक कवकी रोग है। नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दाद। दाद जोन है यह आपको कवक नामक दाद नामक रोग जो है वह आपको ट्राइकोफोटाइन ट्राइकोफा कोफाइटान जो है नामक कवक से फैलता है। मलेरिया जो है वो आपको ऑप्शन नंबर जो डी में दे रहा है मलेरिया, यह आपको प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ से होता है। गलसुआ गलसुआ जो है गलसुआ और जलांतक यह आपको विषाणु के द्वारा उत्पन्न होने वाला मानव रोग है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस दे रहा है कि डीजल का निष्कर्षण होता है। दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको जमीन से। Option number D right answer हो जाएगा। अभी तक डीजल का निष्कर्षण जमीन से होता रहा है, अब जो है रत्नजोत नामक पौधे से भी डीजल का उत्पादन शुरू हो चुका है। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह दे रहा है कि जर्मन सिल्वर में सम्मिलित है। ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सी यू जेड एन और N I. Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह बारह में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा रसायन जो है वेटिंग वोटिंग स्याही में प्रयोग होता है। बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि सिल्वर नाइट्रेट जो स्याही है वह वोटिंग में प्रयोग हो, होता है, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि डेली bihar daroga का प्रैक्टिस सेट मेरे चैनल पर चलाया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर तेरह में आपको दे रहा है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस है। तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि C A S O four two dot one by two S T O, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। अर्ध जलयोजित कैल्शियम सल्फेट को सामान्यतः प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं और यह एक सफ़ेद चूर्ण है। इसका रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट हेमिटाइटेड है। इसका उपयोग शल्यक्रिया में पट्टी के रूप में तथा मूर्तियां बनाने में किया जाता है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह में आपको दे रहा है कि रसोई गैस यानी कि एल पी जी मुख्यतः डैश होती है। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आपका मीथेन हो जाएगा। रसोई गैस मुख्यतः मीथेन होती है। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह में आपको दे रहा है कि कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक रूप से रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम है। कोलेकैल्सीफेरॉल जो है वह रासायनिक यौगिक का समान नाम है। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि vitamin D. Option number B right answer हो जाएगा। विटामिन डी का रासायनिक नाम जो है वह कैल्सीफेरॉल होता है और विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है और विटामिन डी को हार्मोन माना जाता है। इसके सर्जन में कैल्सीफेरॉल पाया जाता है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह सोलह में आपको कह रहा है कि खाने का नमक जो है एन ए सी एल किससे बनता है। सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से बनता है, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह दे रहा है कि बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पुर्तगाली जो थे। Option number C right answer हो जाएगा। बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का प्रयोग पुर्तगाली करते थे और भारत में आने वाले कंपनियों के क्रम में सबसे पहले पुर्तगाली थे जो कि चौदह सौ अंठानवे में भारत आए थे। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह।
अठारह में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है, स्थान है और नेतृत्व है। अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लखनऊ जो दे रहा है लियाकत अली, यह आपका सुमेलित नहीं है। देवगिरी सुरेंद्र शाही सही है, गंजाम राधा कृष्ण दंड सेना सही है और कश्मीर गुलाब सिंह सही है। ऑप्शन नंबर डी जो है यह आपको सुमेलित नहीं है। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जिसे प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम भी कहा जाता है, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध एक सशस्त्र विद्रोह था और इसकी शुरुआत जो हुआ था वह दस मई अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। ब्रिटिश शासन आलोचनात्मक नीतियों के कारण हुई थी और इस विद्रोह का नेतृत्व भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न व्यक्तियों के द्वारा किया गया था। लखनऊ में आपको बेगम हजरत महल के द्वारा आपको इसका नेतृत्व किया गया था। इलाहाबाद में लियाकत अली, कानपुर में नाना साहब और बिहार में कुंवर सिंह के द्वारा नेतृत्व प्रदान किया गया था। इसका राइट आंसर जो दे रहा है ऑप्शन नंबर डी, यह आपको गलत हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा बेगम हजरत महल। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से किस शैलकृत गुफा में ग्यारह सिरों के बोधिसत्व का अंकन मिलता है। उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Kanheri. Option number C right answer हो जाएगा। कन्हेरी की गुफा जो मुंबई के निकट संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान परिसर में सा, साल सेट द्वीप पर अवस्थित है, जिसे पर्वत की चोटियों को काटकर बौद्धों का चैत्यगृह बनाया गया है और इसका निर्माण तीसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व के मध्य में हुआ है और इसी गुफा में ग्यारह सिरों वाले बोधिसत्व का शैलांकन किया गया है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल के मिदानपुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी। बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ बयालीस में। भारत छोड़ो आंदोलन की एक महत्वपूर्ण विशेषता बलिया, तामलुक, सतारा सहित देश के कई स्थानों पर समानांतर सरकारों की स्थापना हुई और सितंबर सितंबर उन्नीस सौ बयालीस में बंगाल के मिदानपुर जिले में आपको सतीश सावंत के नेतृत्व में गठित जातीय सरकार सितंबर उन्नीस सौ चौवालीस तक चली। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस दे रहा है कि भारतीय गौरव यश का अंतिम सूर्य किसके लिए प्रयुक्त हुआ। इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको हेमू के लिए प्रयुक्त हुआ है। भारत के महान योद्धा और दिल्ली के अंतिम हिंदू सम्राट हेमू ने अफगानों तथा मुगलों के विरुद्ध लगातार बाईस युद्धों में विजय प्राप्त की थी और उन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि भी धारण की थी। दिल्ली के अंतिम यशस्वी हिंदू सम्राट के रूप में उन्होंने ही भारतीय गौरव का अंतिम सूर्य कहना उचित होगा, यानी कि option number D right answer हो जाएगा।
बाईस में दे रहा है कि निम्नलिखित में से राज्य के सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का सातवां अंग कौन सा था। बाईस के राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मित्र हो जाएगा। राज्य के सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य के सात अंग आपको हैं स्वामी, अमात्य, कोष, दुर्ग, जनपद, बल एवं मित्र, यानी कि सातवां जो है वो आपका मित्र हो जाएगा। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है। तेईस का राइट आंसर हो जाएगा option number D Lord Ripon को। लॉर्ड रिपन के कार्यकाल का सबसे महत्वपूर्ण कार्य स्थानीय स्वशासन पर सरकारी प्रस्ताव था। उसके अनुसार इन्हीं से देश की राजनीतिक शिक्षा आरंभ होती है और इस प्रस्ताव के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय बोर्डों की स्थापना की गई। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस। दे रहा है कि निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी। चौबीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नागपुर अधिवेशन में। कांग्रेस के उन्नीस सौ बीस के नागपुर अधिवेशन में पहली बार रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की और आपको उन्नीस सौ चौबीस का बेलगांव सम्मेलन सबसे छोटा सम्मेलन था जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। इसका right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में दे रहा है कि कौन जो है सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता था। पच्चीस का राइट आंसर हो जाएगा option number D Sheikh Nizamuddin Auliya. Option number D right answer हो जाएगा। उत्तर भारत के अग्रणीय सूफी संत निजामुद्दीन औलिया थे। शेख निजामुद्दीन के उदार और सहिष्णु दृष्टिकोण के कारण उन्हें महबूब इलाही की लोकप्रिय उपाधि मिली थी। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस। कह रहा है कि कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार स्वराज शब्द व्यक्त किया गया था। छब्बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ छह। Option number B right answer हो जाएगा। कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ छह में प्रथम बार स्वराज शब्द बाल गंगाधर तिलक के द्वारा व्यक्त किया गया था और दादा भाई नौरोजी ने आपको स्वराज शब्द स्वराज शब्द की व्याख्या करते हुए इसे कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ छह में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लक्ष्य बताया था। Option number B right answer हो जाएगा। सत्ताईस में आपको दे रहा है कि इनमें से कौन जो है गुप्त काल में औषधि के क्षेत्र में अपने कार्य के लिए जाने जाते हैं। सत्ताईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सु सुसूत्र जो है option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में दे रहा है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड उपाधि किस कारण त्याग दी थी। अट्ठाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जालियांवाला बाग हत्याकांड के कारण। Option number C right answer हो जाएगा। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को घटित जालियांवाला बाग हत्याकांड की हृदय विदारक घटना के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि को त्याग दिया। टैगोर ने कहा कि अब समय आ गया है जब सम्मान तमगे अपमान के बेतुके संदर्भ में हमारे कलंक को सुस्पष्ट कर देते हैं। जहाँ तक मेरा प्रश्न है, मैं सभी विशेष उपाधियों से रहित होकर अपने देशवासियों के साथ खड़ा होना चाहता हूँ, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस में दे रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी। उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Shrimati Annie Besant. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती एनी बेसेंट थी। श्रीमती एनी बेसेंट कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ सत्रह की अध्यक्षता की थी, जबकि पहली भारतीय महिला अध्यक्ष जो थी वह सरोजिनी नायडू थी, जो ऑप्शन नंबर सी में दे रहा है, और यह आपको उन्नीस सौ पच्चीस के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। इसका right answer option number B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस में आपको दे रहा है कि किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में दावा किया। तीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Alauddin Khilji. Option number C right answer हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी के समय भारत में बहुत ही कठोर भू राजस्व प्रणाली थी। अलाउद्दीन खिलजी ने भू राजस्व के उपज का आधा भाग यानी कि पचास परसेंट निर्धारित किया और इसके काल में भू राजस्व दरें संभवतः सबसे ऊंची थी। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस में आपको दे रहा है कि जालियांवाला बाग नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह से संबंध में हुआ। किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ। इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रौलेट satyagraha. Option number B right answer हो जाएगा। रौलेट एक्ट जो है उन्नीस सौ उन्नीस भारत में राष्ट्रवादी आंदोलन को दबाने के उद्देश्य से निर्मित किया गया था। इसके विरोध में पंजाब के जलियांवाला बाग में तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को सभा आयोजित की गई थी और उस सभा पर जनरल डायर ने गोली चलवाई थी, जिसमें हजारों लोग शहीद हो गए थे। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको बत्तीस दे रहा है कि दक्षिण भारत के मंदिरों के आकर्षक द्वार क्या कहलाते हैं। बत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वह गोपुरम कहलाते हैं। Option number B right answer हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस में दे रहा है कि निम्न में से किस देशी रियासत को अंग्रेजों ने अपने क्षेत्र में नहीं मिलाया था। तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ग्वालियर को। अंग्रेजों ने देशी रियासतों को युद्ध के माध्यम से, लॉर्ड वेलेजली के सहायक संधि के माध्यम से, लॉर्ड डलहौजी के व्यापक सिद्धांत के माध्यम से तथा कुछ रियासतों पर कुशासन के आरोप के द्वारा अपने क्षेत्र में ले लिया गया और इन क्षेत्रों में सहायक संधि के माध्यम से हड़पी गई कुछ प्रमुख रियासतें जैसे हैदराबाद, तंजौर, सिंधिया, बरार, भोसले, पेशवा है। आपको व्यापक सिद्धांत के माध्यम से सतारा, चैतपुर, संभलपुर, उदयपुर, झांसी, नागपुर को मिलाया, जबकि अवध का कुशासन का आरोप लगाकर अपने क्षेत्र में मिला लिया। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में दे रहा है कि महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की। चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ चौबीस के बेलगांव अधिवेशन। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में दे रहा है कि स्वराज दल की स्थापना असफलता के बाद हुई। पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए असहयोग आंदोलन। Option number A right answer हो जाएगा। स्वराज दल की स्थापना असहयोग आंदोलन का सफल होने के बाद उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में हुई थी और इसकी स्थापना का श्रेय सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू को है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में आपको दे रहा है कि गुप्त सम्राट जिसे हूनों को पराजित किया था। छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Skandagupta. Option number C right answer हो जाएगा। गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त ने हूनों को पराजित किया था और इसकी जानकारी जूनागढ़ अभिलेख से मिलती है। हून जो है वह मध्य एशिया की खानाबदोश जाति की थी। हूनों से युद्ध जो है वह चार सौ पचपन ईस्वी में हुआ, जिसमें स्कंदगुप्त सफल रहा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस। वह मुगल सम्राट जिसका दो बार अभिषेक हुआ कौन था? सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा option number D Aurangzeb. Aurangzeb का पहला राज्याभिषेक इकतीस जुलाई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को आगरा में हुआ था और देवराई के युद्ध में सफल होने के बाद पंद्रह मई सोलह सौ उनसठ ईस्वी को औरंगजेब ने दिल्ली में प्रवेश किया और शाहजहां के शानदार महल में जून सोलह सौ उनसठ ईस्वी को दूसरी बार राज्याभिषेक करवाया। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में कौन स्व स्ववासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वनस्पतिक बाग। Option number B right answer हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर उनचालीस में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित राज्यों में कौन सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर है। उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number A Maharashtra. Option number A right answer हो जाएगा। भारत में विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क तंत्र है जो भारत में परिवहन को सुगम बनाता है और भारत के राज्यों में महाराष्ट्र में सड़कों की लंबाई सबसे अधिक है, जबकि सिक्किम का स्थान सबसे अंतिम में है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको चालीस में दे रहा है कि निम्नलिखित में कौन लॉरेंज वक्र के द्वारा मापा जाता है। चालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आय की विषमता। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, दे रहा है इकतालीस में कि निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है, पर्वत है और राज्य है। इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नाथुला जो मेघालय दे रहा है यह आपका सही सुमेलित नहीं है। आपको शिवकिला हिमाचल प्रदेश में है, बमडिला जो है यह आपको अरुणाचल प्रदेश में है तथा जो जिला दर्रा जोन है यह आपको जम्मू कश्मीर में स्थित है। नाथुला दर्रा जो है यह आपको सिक्किम में है, जो कि ऑप्शन सी यह आपको सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस में दे रहा है कि महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ। बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कुशीनगर में। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में नलकूप नलकूपों के द्वारा सिंचित भूमि क्षेत्र सबसे अधिक है। तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Uttar Pradesh. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस दे रहा है कि भारत के पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को जिस अन्य नाम से भी जाना जाता है वह है। चौवालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कोंकण तट। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको पैंतालीस। पैंतालीस में दे रहा है कि निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है, बांध है और नदी है। पैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नूरेक जोन है वक्स दे रहा है यह आपका माफ़ कीजिएगा पैंतालीस में जो दे रहा है हुबर टेनेसी यह आपका सुमेलित नहीं है, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। ग्रैंड कुली कोलंबिया सही है, नूरेक वक्स सही है और काहोरा जाम्बेजी सही है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस में दे रहा है कि भारत के किस राज्य में गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है। छियालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B Uttar Pradesh.
नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। दे रहा है कि निम्नलिखित देशों में से किसकी समुद्र तट रेखा सर्वाधिक लंबी है। सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कनाडा की। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस में सूची वन और सूची टू को मिलान करना है। देख लेते हैं इसमें कौन सही है। अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि खाद्य उत्पादन में जो वृद्धि है वह आपको हरित क्रांति, उसके बाद दुग्ध उत्पादन में जो वृद्धि है श्वेत क्रांति, मत्स्य उत्पादन में जो है आपका नील क्रांति और उर्वरक में भूरी क्रांति। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास, उनचास में दे रहा है कि निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है। उनचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सतलज नदी का। Option number A right answer हो जाएगा। सतलज नदी का उद्गम मानसरोवर झील के समीप स्थित राकसताल से है और यह शिवालिक पर्वत श्रृंखला को काटती हुई पंजाब में प्रवेश करती है। लुधियाना तथा फिरोजपुर इसके तटवर्ती नगर है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचास में दे रहा है कि मृदा अपरदन रोका जा सकता है। पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वनारोपण के द्वारा। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा सबसे बड़ा पठार है। इक्यावन का राइट आंसर हो जाएगा option number C Colorado. Colorado जो है यह आपको सबसे बड़ा पठार है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बावन में आपको दे रहा है कि ब्राजील में विशाल कहवा बागानों को क्या कहा जाता है। बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसे फजेंडा कहा जाता है। ब्राजील में फजेंडा एक प्रकार का बागान है जहां कहवा का उत्पादन किया जाता है। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन में दे रहा है कि आंतरिक सुरक्षा अकादमी अवस्थित है। तिरपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको माउंट आबू में अवस्थित है और आपको आंतरिक सुरक्षा अकादमी माउंट आबू राजस्थान में अवस्थित है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के अधिकारियों को प्रशिक्षण देने हेतु की गई थी। Option number A right answer हो जाएगा। चौवन में सूची वन और सूची टू को मिलान करना है। घास का मैदान है और आपको महाद्वीप दिया हुआ है। चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लानोज जोन है यह आपको दक्षिण अमेरिका का घास का मैदान है। उसके बाद स्टेपी जोन है वह यूरोप का है। प्रेरी जोन है वह आपको उत्तरी अमेरिका और वेल जोन है यह अफ्रीका का है, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन दे रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा युग्म जोन है वह सही सुमेलित नहीं है।
पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तिलैया बांध जो कोनार कोनार नदी दे रहा है यह आपका सही सुमेलित नहीं है। तिलैया बांध झारखंड राज्य के कोडरमा जिले में बराकर नदी पर अवस्थित है, जो कि ऑप्शन नंबर बी यह सुमेलित नहीं है। सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी सही है, गांधी सागर बांध चंबल नदी सही है और नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी सही है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन दे रहा है कि हमारे उपग्रह में मृदु जल की सर्वाधिक मात्रा किसमें है। छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि महाद्वीपीय एवं पर्वतीय हिम नदियों में, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। हमारे उपग्रह में पाए जाने वाला कुल मृदु जल का अड़सठ परसेंट से अधिक भाग महाद्वीपीय एवं पर्वतीय हिम नदियों में, तीस परसेंट भूजल और जीरो दशमलव तीन झीलों, झरनों, नदियों के रूप में पाया जाता है, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। जनजाति है और राज्य है, यानी कि सूची एक और सूची टू को मिलान करना है। सत्तावन का right answer option number B हो जाएगा, यानी कि टोडा जनजाति तमिलनाडु में, उसके बाद लेप्चा लेप्चा जोन है सिक्किम में, बिरहोर जनजाति झारखंड में और गारो मेघालय में। Option number C right answer हो जाएगा। माफ कीजिएगा, संतावन का right answer option number B हो जाएगा। टोडा जनजाति तमिलनाडु, लेप्चा जनजाति सिक्किम, बिरहोर जनजाति झारखंड और Garo Meghalaya. Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित झीलों में से किसका अचानक प्रस्फोट जून दो हज़ार तेरह में मंदाकिनी नदी की त्वरित बाढ़ के प्रमुख कारकों में से एक कारक था। अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चोराबाड़ी झील। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनसठ में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एड्रियाटिक सागर की रानी जो रोम दे रहा है यह आपको सही नहीं है। इटली में स्थित वेनिस शहर को एड्रियाटिक सागर की रानी कहा जाता है, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। लोरेन कोयला क्षेत्र फ्रांस सही है, वेस्ट मिडलैंड्स बर्मिंघम सही है और टूला रूस सही है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर साठ दे रहा है कि दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से निम्नलिखित में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती है। साठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अड़िए। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ में दे रहा है कि एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित तराव का समूह कहलाता है।
इकसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नक्षत्र। खगोल शास्त्र में आकाश में दिखने वाले कुछ लगभग बराबर चमकीले तारों का एक ऐसा समूह जो हमें एक तल में सीधे दिखता है तारामंडल अथवा नक्षत्र कहलाता है। Option number B right answer हो जाएगा। बासठ में दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में मैंगनीज का सर्वाधिक उत्पादन करता है। बासठ का राइट आंसर हो जाएगा option number D Orissa. Question number तिरसठ में दे रहा है कि मूंगफली निम्नलिखित में से कहाँ की प्रमुख फसल है। तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह गोम्बिया की प्रमुख फसल है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर दे रहा है कि किस मृदा को कम सिंचाई की आवश्यकता होती है क्योंकि वह मृदा नमी को रोक रखती है। चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि काली मृदा। Option number B right answer हो जाएगा। सिक्सटी फाइव में दे रहा है कि कौन सी विश्व निकाय उन्नीस सौ बीस ईस्वी में स्थापित हुई और उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में भंग हो गई। पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि League of Nations. Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको छियासठ में रीजनिंग है, इसका right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको सड़सठ, इसका राइट आंसर भी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा थर्टी वन। आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के इसे बना ले सकते हैं। अड़सठ में दे रहा है कि अमीर खुसरो किसके शिष्य थे। अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे और अमीर खुसरो को तूतिया हिंद भी कहते हैं। भारत में तबला का आविष्कार का श्रेय जो है अमीर खुसरो को है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन में दे रहा है कि शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों और लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी। उनहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चौदह से अठारह, यानी कि चौदह आपका जो हो जाएगा लड़कियों का और अठारह लड़कों का। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर दे रहा है कि महात्मा गांधी धरसना नामक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे के समय कहाँ थे। सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आपको यरवदा जेल में थे। Option number A right answer हो जाएगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो आपको उन्नीस सौ तीस के दौरान धरसना नामक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे से पूर्व महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर यरवदा जेल भेज दिया गया था। Option number A right answer हो जाएगा। सेवेंटी वन में आपको दे रहा है कि अकबर ने बंगाल तथा बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया। इकहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। बारह मार्च पंद्रह सौ छिहत्तर को टोडरमल, मुजफ्फर खां और हुसैन अली खां ने मिलकर दाऊद को पराजित किया तथा बंगाल और बिहार को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। क्वेश्चन नंबर बहत्तर में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे। बहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा option number D P A Sangma. Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपको तिहत्तर, मैथ के क्वेश्चन है, छोटा कर देते हैं, आप लोग इसे स्क्रीनशॉट लेकर के भी बना सकते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चार घंटे। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर दे रहा है कि पृथ्वी के गोलाभ का सत्तर परसेंट से अधिक भाग घिरा हुआ है। चौहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जल से। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचहत्तर दे रहा है कि टोर्नेडो पृथ्वी की एक भयंकर आंधी है जो मुख्यतः उठती है। पचहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अमेरिका में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर दे रहा है कि किस सदन के सदस्यों के द्वारा बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर मंत्रिपरिषद को त्याग पत्र देना पड़ेगा। छिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लोकसभा के। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। सतहत्तर में आपको दे रहा है कि उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए। सतहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पाँच। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठहत्तर दे रहा है कि निम्नलिखित में से किसे संसद को संबोधित करने का अधिकार प्राप्त है। अठहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भारत के महान न्यायाधीश को। Option number A right answer हो जाएगा। भारत का महान्यायाधीश यानी कि अटॉर्नी जनरल संसद में उपस्थित हो सकता है, संसद की कार्यवाहियों में भाग ले सकता है और संसद में बोल सकता है, लेकिन संसद में मत नहीं दे सकता। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनासी में दे रहा है कि पृथ्वी की परिधि का परिक्रमण कर रहे एक उपग्रह के अंदर एक सरल लोलक का आवर्तकाल होगा। उनासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि lambda. Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी में दे रहा है कि हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस है। अस्सी का राइट आंसर हो जाएगा option number B acetylene gas. Option number B right answer हो जाएगा।
इक्यासी में दे रहा है कि बी सी जी का टीका दिया जाता है बचाव के लिए। इक्यासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी क्षय रोग से। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बेरासी में दे रहा है कि घावों को शीघ्र भरने में सहायता करने वाला विटामिन है। बेरासी का राइट आंसर हो जाएगा option number C vitamin C. Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी दे रहा है कि जब कोई व्यक्ति सोता है तो उसका रक्तचाप, तिरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि घटता है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं चौरासी में दे रहा है कि थायराइड हार्मोन की न्यूनता से होता है। चौरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गलकंड। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचासी में दे रहा है कि मनुष्य शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा पाया जाता है। मनुष्य के शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा पाया जाता है। पचासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मूत्र में। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासी जो है यह मैथ से है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि तीन सौ पचास रुपये। क्वेश्चन नंबर सत्तासी में आपको दे रहा है कि मानव मूत्र से सामान्यतः कौन सा विटामिन का उत्सर्जन होता है। सतासी का राइट आंसर हो जाएगा option number B vitamin C का। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठासी दे रहा है कि निम्नलिखित में कौन रक्त नहीं है तब भी शोषण करता है। अट्ठासी का राइट आंसर हो जाएगा option number C hydra. Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं नवासी। नवासी में आपको कह रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा केंद्रीय संसद के उच्च सदन में बिहार को कितनी सीटें मिली थी। नवासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आठ सीटें। आठ सीटें आपको मिली थी आपको उच्च सदन में बिहार को। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे दे रहा है कि नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी नदी पर स्थित है। नब्बे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको कृष्णा नदी पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, इक्यानवे में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जाति के लोगों की संख्या सबसे अधिक है। इक्यानवे का राइट आंसर हो जाएगा option number C Uttar Pradesh में। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बानवे दे रहा है कि मलक्का जल संयोजी मलक्का जल संयोजी में आने जाने की सुविधाएं हैं। बानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हिंद महासागर से चीन सागर तक। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरानवे में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से किसे भंग नहीं किया जा सकता पर समाप्त किया जा सकता है। तिरानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विधान परिषद को। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार संसद विधि द्वारा किसी राज्य में विधान परिषद के उत्साधन या सृजन के लिए उपबंध कर सकती है यदि उस राज्य की विधानसभाओं ने इस आशय का संकल्प विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के बहुमत के द्वारा तथा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों की संख्या के कम से कम दो तिहाई मतों द्वारा पारित कर दिया है। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे में आपको दे रहा है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के जेड जे के अनुसार सहकारी समितियों के निदेशकों की अधिकतम संख्या हो सकती है। चौरानवे का राइट आंसर हो जाएगा option number A twenty one, option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचानवे दे रहा है कि निम्नलिखित में से किस वाद ने भारतीय संविधान के मूल संरचना के सिद्धांत की रूपरेखा प्रतिपादित की थी। पंचानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियानवे में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से किसको अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होगा। छियानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि महान्यायवादी को। Option number B right answer हो जाएगा। और संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार भारत सरकार को कानूनों या मामलों में परामर्श देने के लिए राष्ट्रपति अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करता है और इसे अपने कर्तव्यों को पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई में भाग लेने का अधिकार यानी कि होता है। Option number B right answer हो जाएगा। सत्तानवे में दे रहा है कि निर्वाचन आयुक्त हटाया जा सकता है। संतानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति के द्वारा। Option number C right answer हो जाएगा। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के पाँच के अनुसार मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से उसी रीति से और उन्हीं आधारों पर ही हटाया जाएगा जिस रीति से और जिन आधारों पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे दे रहा है कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि क्या है। अंठानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे में आपको दे रहा है क्वेश्चन नंबर निन्यानवे कि सहकारी सह सरकारिया आयोग गठित हुआ था समीक्षा करने के लिए। निन्यानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि संघ और राज्यों के मध्य संबंधित संघ और राज्यों के मध्य संबंधों की। Option number D right answer हो जाएगा, संघ और राज्यों के मध्य संबंधों की।
क्वेश्चन नंबर दस हंड्रेड और आज का अंतिम क्वेश्चन दे रहा है कि एक ऐसी याचिका जो न्यायपालिका के द्वारा जारी की जाती है जिसमें कार्यपालिका से कहा जाता है कि वह कार्य करे जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए था, उस रिट या याचिका को कहा जाता है। हंड्रेड का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उसे मेंडेमस कहा जाता है। Mandamus option number B right answer हो जाएगा। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह आपको बिहार दरोगा एस आई दो हज़ार तेईस के लिए प्रैक्टिस सेट लेकर आए थे, जो कि प्रैक्टिस सेट नंबर चार था। इससे पहले हम लोग इसमें तीन प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं। अगर आपने उसे नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करना न भूलें। और दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।